हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में जो ट्वेंटी फर्स्ट मैच खेला जाएगा वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी का। दोस्तों इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि वो कौन से प्लेयर है न्यूजीलैंड के और वो कौन से ऐसे प्लेयर है अफगानिस्तान के जो कि आपकी फैंटेसी टीम में होने चाहिए ताकि आपका एक अच्छा विनिंग कॉम्बिनेशन बन पाए। तो पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखना है, हर एक प्लेयर के बारे में आपको डिटेल्ड एनालिसिस दिया जाएगा जिससे आप खुद से अपनी बेहतरीन विनिंग टीम बना पाएंगे। दोस्तों ये मैच भी मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पे ही खेला जाएगा। इस वीडियो के बाद कोई भी फर्दर अपडेट आता है, आफ्टर टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ आता है इस वीडियो इस मैच से रिलेटेड, तो आपको हम अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो आपका हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल फ्री है। कैसे जुड़ सकते हैं, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। दोस्तों जो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है यहाँ पर इस आज के दिन का पहला मुकाबला भी खेला जाएगा, तो उस मैच से पहले ही मैं ये वीडियो बना ले रहा हूँ, तो आप लोग उस मैच पे भी ध्यान देना। वैसे अगर मैं ओवरऑल अगर बात करूँ तो इस ग्राउंड पे अगर हम बात करें इंटरनेशनल मैचेस की तो 141 का एवरेज स्कोर रहा है, जबकि बी बी एल दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक सौ तिरानवे का एवरेज स्कोर रहा है और यहाँ पे पेसर्स ने मदद लिया हुआ है, ठीक है। और जो अभी इंटरनेशनल मैच का एक रिसेंट सीरीज़ हुआ था ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका, उसमें भी एक सौ सैंतालीस का एवरेज स्कोर और पेसर्स ने डोमिनेट किया। और रिसेंटली जो यहाँ इंडिया पाकिस्तान का मैच खेला गया वहाँ पे भी आप देखेंगे तो एक सौ उनसठ बने थे और पेसर्स ने डोमिनेट किया हुआ है। तो कुल मिला के इंटरनेशनल मैचेस में यहाँ पे उतने रन्स नहीं बने। और इंडिया पाकिस्तान वाले मैच में आपने देखा होगा ये ग्राउंड थोड़ा सा बड़ा भी था, स्क्वायर बाउंड्रीज, स्ट्रेट बाउंड्रीज थोड़ी छोटी थी in comparison to square boundaries, but फिर भी आप एक चीज़ का ध्यान रखना कि यहाँ पे जो एवरेज स्कोर है इंटरनेशनली वो 140 150 के समथिंग है और जो पेसर्स हैं वो थोड़ा डोमिनेट किए हुए in compare to spinner. But अगर जैसे फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स सॉरी जो बैट्समैन फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करने वाली टीम अच्छा स्कोर कर लेती है तो सेकंड इनिंग में हो सकता है कि टीम प्रेशर में खेले और वो लोग ईजिली विकेट दे दे जिसने अच्छा स्कोर किया उस टीम को, बॉलिंग करने वाली टीम को, तो वहाँ पे स्पिनर्स भी अच्छा खासा विकेट लेके चले जाते हैं। या फिर कोई अगर ऐसा प्लेयर है जो स्पिन के सामने भयंकर स्ट्रगल करता है तो वहाँ पे वो फ्री में स्पिनर्स को विकेट्स मिल जाते हैं। तो ये एक चीज़ है जहाँ पे स्पिनर्स थोड़ा अच्छा कर लेते हैं, otherwise most of the chances यही रहते हैं पेसर्स अच्छा करेंगे जो हिस्टोरिक नेचर है। और स्कोरिंग डिसेंट हुआ है इंटरनेशनल मैचेस में, डोमेस्टिकली यहाँ रन्स बने बट इंटरनेशनल मैचेस में तो यहाँ पे डिसेंट स्कोरिंग ही हुआ है, ये चीज़ ध्यान रखना। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही टीमों के बीच में एक बार मुकाबला हुआ है जो कि न्यूजीलैंड जीता है। इसके अलावा दोनों ही टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो, न्यूजीलैंड अपना मैच जीत कर आ रहे हैं, अफगानिस्तान हार कर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो नीचे चार लेफ्ट हैंडर्स हैं और यहाँ पे आपको आ, मतलब ज़्यादा लेफ्ट हैंडर्स दिखेंगे नहीं, दो लेफ्ट हैंडर दिखेंगे, ठीक है।
अब अफगानिस्तान की playing eleven with recent score की बात करें, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं गुरबाज, इब्राहिम जदरान, नबी, रशीद खान, मुजीब, फरीद मलिक और फजल फारूकी। बट यहाँ पे उस्मान गनी ने लास्ट मैच में तीस रन किया और नजीबुल्ला जदरान आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, बट ये इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। अब इनकी टीम से जो कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है वो देखो। अभी हम जब टीम बनाएंगे वहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में जानेंगे। फजल हक फारूकी, मुजीब और उमर जाई ये लोग पावर प्ले में आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। डेथ में फजल हक फारूकी, फरीद मलिक ये लोग दिखेंगे। राशिद खान सत्रह ओवर लेके आ सकते हैं। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग करता है वो देखो फजल हक फारूकी, मुजीब, रशीद खान, फरीद मलिक, ये चारों आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में फरीद मलिक थोड़े महंगे साबित होते तो ओवर शेयर किया था, बट ये मोस्टली आपको ओवर करते हुए दिखेंगे जब तक ये महंगे साबित ना हो। ये चारों के अच्छे खासे चांसेस है। उसके बाद उमर जाई और नबी शेयर करेंगे चार ओवर आपस में, या फिर अगर जो और जो मैंने ये चार नाम लिए थे आपको फारूकी, मुजीब, रशीद खान, मलिक, इसमें से अगर मलिक या फजल हक फारूकी महंगे साबित होते हैं तो इनका ओवर कट सकता है। इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनका येलो कलर से मैंने मेंशन कर दिया है, ठीक है। ओवरऑल स्टैट्स है और इस टूर्नामेंट से इनका पहले का रिसेंट फॉर्म है, ये चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हो हर एक प्लेयर का। इससे क्या फ़ायदा होगा, अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो उसका आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा, ठीक है, और उसका रिसेंट फॉर्म भी देखने मिल जाएगा, तो आप डिसाइड कर पाएंगे उसे अपनी टीम में लेना है नहीं लेना है। अदरवाइज़ अगर आप हमारी टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं तो वहाँ पे हम हम आपको हर एक प्लेयर के बारे में जो भी न्यू प्लेयर खेलता है इस प्लेइंग इलेवन से बाहर उसका स्टैट्स भेज देते हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, बिल्कुल फ्री है। अब दोस्तों New Zealand playing eleven with recent score अगर हम बात करें तो जो इनका इंपॉर्टेंट प्लेयर है Devon Conway, Kane Williamson, G Phillips, Ish Sodhi, Tim Southee, Ferguson, Trent Boult, even Mitchell Santner ने अच्छा किया हुआ है और सामने दो ही लेफ्ट हैंडर है, ज़्यादा राइट ज़्यादा राइट हैंडर है, तो ये फिर से अच्छी खासी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फिन एलन अच्छा कर सकते हैं, सामने थोड़ी सी कमज़ोर टीम है, और ग्लेन फिलिप्स अगर फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी आती है तो ये अच्छा कर सकते हैं, बट लास्ट मैच में कुछ खास इन्होंने किया नहीं था ग्लेन फिलिप्स ने। अब इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है। Trent Boult, Tim Southee, Mitch Santner power play में, डेथ में Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson, यही तीन आपको दिखेंगे जो इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालते हैं। ये चार बॉलर्स हैं इनकी टीम के, और सॉरी पांच बॉलर्स, और यही लोग अच्छे खासे ओवर डालते हैं। आप देख सकते हो लास्ट मैच में इनको सैंटनर को तीन विकेट, साउदी को तीन विकेट, एक विकेट सोडी को एक विकेट, फर्गूसन को दो विकेट, ट्रेंट बोल्ट को मिला हुआ है, ठीक है। इसके अलावा इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देखेंगे तो इनके भी ऑलमोस्ट सब प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है। फिन एलन, डेवन कॉनवे का और न्यूजीलैंड बैट्समैन में से Guptill, Kane Williamson, G Phillips, इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन से ब्रेसवेल और सैंटनर, इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन से Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson, Ish Sodhi, Adam Milne, इन सब का स्टैट्स अच्छा है, ओवरऑल स्टैट्स हैं, इस सीरीज से पहले का रिसेंट फॉर्म है, ठीक है, आप देख सकते हो। अब देखो हेड टू हेड स्टैट्स की बात करते हैं, जब ये दोनों टीमें आपस में खेलते हैं तो कौन से प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। एक ही एक ही मैच हुआ है इनके बीच में, जिसमें नजीबुल्लाह ने तिहत्तर रन बनाए थे, बाकी इन लोगों का डिसेंट है। और न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन ने चालीस बनाए थे, डेवन कॉनवे ने छत्तीस, गप्टिल ने अट्ठाईस और डी मिचल ने सत्रह रन बनाए थे। इसके अलावा बॉलिंग से बात करें तो रशीद खान मुजीब ने एक एक विकेट लिया था, यहाँ से ट्रेंट बोल्ट तीन विकेट, टिम साउदी दो विकेट, एडम मिल्ने एक, जिमी नीशम एक और ईश सोढी ने एक विकेट लिया हुआ था। इसके अलावा इस वेन्यू पे ये लोग ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं है। रशीद खान के एक ही प्ले, रशीद खान ने खेला हुआ है अफगानिस्तान की तरफ से, सात रन बनाए हैं। इसके अलावा वेन्यू की बात करें तो कास अहमद ने पाँच मैच में छः, मुजीब ने दो मैच में तीन और रशीद खान एक मैच में एक। और इस ग्राउंड पे न्यूजीलैंड की तरफ से सोढी ने एक मैच खेला है जिसमें दो विकेट लिए हुए हैं, ठीक है। बाकी किसी प्लेयर्स ने इस ग्राउंड पर मुकाबले खेले नहीं है। थोड़ा सा प्लेयर बैटल देख लेते हैं जिसमें आपको प्लेयर्स का स्ट्रेंथ और वीकनेसेस पता चलेगा। केन विलियमसन को रशीद खान ने अठारह गेंद में एक बार आउट किया, ग्लेन फिलिप्स को मोहम्मद नबी ने नौ गेंद में उन्नीस गेंद में एक बार आउट किया है। और फिन एलन की बात करें तो यहाँ पर रशीद खान ने इनको एक बार आउट किया नौ गेंदों में, गप्टिल को रशीद खान ने पाँच गेंदों में एक बार, डी मिचल को मुजीब ने छः गेंदों में एक बार आउट किया हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो नजीबुल्लाह जदरान को जिमी नीशम ने तीन गेंदों में एक बार, ओडीआई की बात है, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार आउट किया है और जजाई को जिमी नीशम ने एक बार, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार आउट किया हुआ है। रशीद खान को ट्रेंट बोल्ट ने एक बार आउट किया है, रशीद खान को फिर ये सॉरी ये दोबारा आ गया। और गुरबाज की बात करें तो गुरबाज आउट हुए टीम सऊदी से एक बार एक गेंद में, गुलबदीन नायब खेलेंगे नहीं। नबी की बात करें तो सऊदी ने इनको सात गेंदों में एक बार आउट किया। तो ये कुछ प्लेयर्स का कितने बार कौन आउट किया ये चीज़ें मैंने आपको दिखाया। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता के चल दूँ कि ये मैच थोड़ा रिस्की है। एक तो कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा है और अफ़गानिस्तान ने अगर पहले बॉलिंग कर ली, फर्स्ट बॉलिंग कर ली अगर अफ़गानिस्तान ने, तो अब बात मान के चलिए आप अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं बना पाएंगे, ठीक है। तो एक तो ये मैच वैसे ही रिस्की है क्योंकि आप लोग अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं बना पाएंगे, चाहे अफ़गानिस्तान फर्स्ट बॉलिंग करे या फर्स्ट बैटिंग करे, बट उसमें भी अगर अफ़गानिस्तान ने फर्स्ट बॉलिंग कर ली तब तो सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा। Prediction मोस्टली काम नहीं करेगी क्योंकि कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा देखना, मैं आपको कहूँगा तब थोड़ा कम ही खेलना। अब देखो यहाँ पे बात करेंगे प्लेयर वाइज एनालिसिस, हर एक प्लेयर की डिटेल में बात करेंगे। Devon Conway most consistent player और मोस्ट इन्फॉर्म प्लेयर है अपनी टीम के, ओपन करते हैं, विकेट कीपिंग कर रहे हैं, स्पिन भी अच्छा खेलते हैं, तो नो डाउट रशीद खान मुजीब के सामने इनको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो मस्ट अप पिक है। फिन एलन थोड़े हिट और मिस टाइप के प्लेयर, हालांकि कंसिस्टेंट स्कोरिंग करने की क्षमता है, डोमेस्टिकली की हुई है, बट इंटरनेशनल लेवल पे अभी तक उतना सफल नहीं दिखे हैं कंसिस्टेंट स्कोरिंग करने के मामले में, बट बड़ी पारी खेलने की क्षमता है, इनिंग को बिल्ड करना आता है अगर स्टार्ट अच्छा मिल गया तो। सामने थोड़ी कमजोर टीम है इसलिए इनको लिया हुआ है, थोड़ा अटैकिंग खेलते हैं, हो सकता है विकेट गंवा दे, लेकिन मुझे लगता है अगर चेस करेगी इनकी टीम तो उतना बड़ा स्कोर मिलेगा नहीं, तो पूरा समय देंगे और अच्छा खेलेंगे, ठीक है। नीचे गुरबाज भी एक अच्छे प्लेयर है, लेकिन बैटिंग विकेट के अच्छे प्लेयर है, लेकिन थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रहते हैं, तो कहना मुश्किल है कब चलेंगे कब नहीं, लेकिन फॉर्म इनका उतना ख़राब नहीं है।
फॉर्म ठीक ठाक है बट हम सबको नहीं ले पाएंगे, ठीक है। इनकी टीम से हम लोग ऑलराउंडर भी लेके जाएंगे, बॉलर भी लेके जाएंगे, तो इसलिए मैंने इनको छोड़ा हुआ है फिलहाल के लिए, बट ये स्मॉल लीग में एक डिसेंट पिक रहेंगे। उसके बाद इब्राहिम जब जदरान, अफगानिस्तान की टीम में अगर कोई मोस्ट इन्फॉर्म बल्लेबाज है तो इब्राहिम जदरान है। रिसेंटली बहुत इंप्रेस किया हुआ है, कंसिस्टेंट स्कोरिंग की है इन्होंने और वन डाउन ऑलमोस्ट इन्होंने अपना फिक्स कर लिया है कि ये वन डाउन ही खेलेंगे। पहले इन लोगों का वन डाउन मतलब कभी दरविश रसूली तो कभी उस्मान गनी, लेकिन अभी इन लोगों का फिक्स हो चुका है और इब्राहिम जदरान ही खेलेंगे और ये मोस्ट इन्फॉर्म बल्लेबाज है, मस्ट हैव पिक रहेंगे। केन विलियमसन टी ट्वेंटी में अब रिसेंटली थोड़ा सा इनका परफॉर्मेंस उस टाइप का नहीं आया जिस टाइप के लिए जाने जाते हैं, बट फिर फिर भी क्वालिटी बल्लेबाज है, आप इनको अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। मैंने भी किया हुआ है, थोड़ा सा ये रशीद खान के सामने स्ट्रगल करते हैं, बट अगर मैं आपको बोलूँ कि हमारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है इनको ना लेने के अलावा, इनको लेने के अलावा, तो हम इन्हीं के साथ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जी फिलिप्स, हाँ अगर न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है तो आप केन विलियमसन की जगह जी फिलिप्स को ले सकते हो, लेकिन अगर केन विलियमसन ने खेल गए रशीद खान को, जो कि आपने इंडिया और पाकिस्तान के बीच में देखा होगा, स्पिन को जनरली स्ट्रेट बाउंड्रीज में टारगेट कर ले रहे थे और अच्छा शॉट खेल दे रहे थे, चाहे वो इफ्तिखार अहमद हो चाहे वो विराट कोहली। तो यहाँ पे फर्स्ट मैच में थोड़ा सा देखना, आ, अगर ये लोग थोड़ा स्क्वायर बाउंड्रीज में टारगेट करेंगे तो कैचेज जा सकते हैं स्पिनर के बॉल पे, बट अगर फर्स्ट बल्लेबाजी आई तो ग्लेन फिलिप्स एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। हालांकि इनका भी फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है इधर कुछ तीन चार मैचेज में, बट उससे पहले इनका फॉर्म बहुत बेहतर था और डेवन कॉनवे के बाद ग्लेन फिलिप्स ही ऐसे प्लेयर्स थे जो अपनी टीम के लिए रन्स बना रहे थे। तो फर्स्ट इनिंग में आप ग्लेन फिलिप्स को ले सकते हो केन विलियमसन की जगह, बट केन विलियमसन थोड़े रिलायबल हैं और सामने उतनी कमज़ोर मजबूत टीम नहीं है, तो हो सकता है थोड़ा सा कि इनको पूरा समय मिले, एक्सपीरियंस और अच्छा स्कोरिंग कर जाए। चेजिंग में इनको हम लेके ही जाएंगे और फर्स्ट बल्लेबाजी में आप ग्लेन फिलिप्स को लेने का रिस्क ले सकते हो। उसके बाद मैंने उस्मान गनी को लिया है, आप चाहें तो नजीबुल्लाह जदरान को ले सकते हो जो कि कंसिस्टेंट हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, बट इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब रहा है। उस्मान गनी थोड़ा ये अब देखो अच्छे बल्लेबाज हैं, इनका इनका एवरेज भी ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी रहता ही रहता है। इनके साथ एक दिक्कत है कि जो स्कोरिंग तो कर लेते हैं, इनिंग को बिल्ड करना भी आता है, ठीक है, बड़ा स्कोरिंग भी कर लेते हैं, बट कंसिस्टेंसली वो नहीं हो पाता है। बीच बीच में इन्होंने क्या किया है, एक मैच में परफॉर्म किया, एक मैच में नहीं किया, फिर एक मैच में किया, फिर एक मैच में नहीं किया, बट फिर भी इनका रिसेंट फॉर्म उतना ख़राब नहीं है। लास्ट पाँच मैच में से तीन पारियों में स्कोरिंग की है, डेट्स वाई मैं इनको लेके जा रहा हूँ। नजीबुल्लाह जदरान थोड़ा सा रिस्की पिक रहेंगे क्योंकि फॉर्म नहीं है, बट अगर इनका फॉर्म आता है तो एक क्वालिटी हिटर है और इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने तिहत्तर रन बनाए थे जब एक लास्ट टाइम मैच खेला था, तो आप नजीब को ले सकते हो, बट मैंने नहीं लिया। हज़रतुल्लाह जज़ाई हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, प्योरली भरोसा नहीं रहता है, मैं ज़्यादा भरोसा कर नहीं रहा हूँ और वैसे भी मेरे पास ऑप्शन पूरे हो चुके हैं। अब इसलिए देखो नीचे कोई और अच्छा ऑप्शन नहीं है, इसलिए मैंने बोला कि आपके पास केन विलियमसन एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, अदरवाइज आप जी फिलिप्स को उनके जगह पे ले सकते हो फर्स्ट बल्लेबाजी में। उसके बाद मिच सेंटनर, सामने राइट हैंडर्स भी ज़्यादा है और मिच सेंटनर का फॉर्म भी अच्छा है तो इनको लिया हुआ है। उसके बाद मोहम्मद नबी चूँकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे और सामने लेफ्ट हैंडर भी रहेंगे, इवन टॉप ऑर्डर में तो डेवन कॉनवे ही है, तो उनके सामने आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं और मिडल ऑर्डर में भी अच्छे खासे लेफ्ट हैंडर हैं तो वहाँ पर भी ये आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं।
फिलहाल के लिए मैंने इनको लिया हुआ। इसके बाद जिमी नीशाम बॉलिंग कर नहीं रहे हैं, as a as a batter ही खेल रहे हैं फिलहाल के लिए तो। लेकिन अगर यहाँ पे स्पिन को उतना ज़्यादा हेल्प नहीं मिला तो हो सकता है अगर स्पिनर के ओवर कटे तो इनको ही ओवर मिलेगा। लाइक इस सोडी अगर महंगे साबित हो रहे हैं या मिचेल सेंटनर महंगे साबित हो रहे हैं तो इनको ओवर मिल सकता है, लेकिन वो सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। अभी के लिए चांसेस कम है, रिस्की है, तो कोशिश करो ऐसे प्लेयर को लो जो कि जिनके पूरा पूरा श्योरिटी रहे कि हाँ वो परफॉर्म करने के चांसेस रखेंगे, इसलिए इनको नहीं लिया है। उमर जाई कुछ ओवर बॉलिंग कर सकते हैं और बैटिंग भी कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैंने नहीं लिया क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी अच्छे ऑप्शन अवेलेबल है। माइकल ब्रेसवेल खेलने खेलेंगे तो ये ठीक ठाक पिक रहेंगे, बट बॉलिंग करेंगे कि नहीं क्योंकि सामने उतने राइट हैंडर नहीं है और लेफ्ट हैंडर नहीं है, दो ही लेफ्ट हैंडर है, तो पता नहीं बॉलिंग करेंगे कि नहीं। पहली बात तो खेलेंगे कि नहीं वही कंफर्म नहीं है, तो अभी के लिए तो नहीं लिया। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। बॉलिंग सेक्शन से Tim Southee must have pick wicket taking bowler, Trent Boult भी must have pick wicket taking bowler, दोनों एक्सपीरियंसड है, दोनों डेथ में आ सकते हैं। रशीद खान अपनी टीम से मस्ट have pick रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर है चाहे कैसा भी विकेट हो, ये एक विकेट टेकिंग बॉलर है, चाहे स्पिन फ्रेंडली विकेट हो या ना हो, ये इनको आप हमेशा लेके चलो, थोड़ा बहुत हीटिंग भी कर सकते हैं, छक्के मारने का दम रखते हैं। उसके बाद देखो फजल हक फारूकी और यहाँ पर जो है फरीद मलिक एंड मुजीब, ये अफगानिस्तान की बॉलिंग अच्छी है। अगर इनकी टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी तो थोड़ा रिस्की हो जाएगा क्योंकि हम रशीद खान को भी ले रहे हैं और हमें न्यूजीलैंड के भी सारे बॉलर्स कवर करने, तो उस सिचुएशन में ना ही हम फजल हक फारूकी को ले पाएंगे, ना ही फरीद मलिक को ले पाएंगे और ना ही हम लोग मुजीब को ले पाएंगे, तो यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। इसी वजह से मैं आपको कह रहा हूँ कि ये मैच थोड़ा रिस्की रहेगा। बाकी अभी के लिए मैंने फर्गूसन को लिया हुआ है आ, क्योंकि देखो इनके पास पेस है और विकेट टेकिंग एबिलिटी भी है, थोड़ा फॉर्म गड़बड़ रहा है रिसेंट के कुछ मैचेस में, बट विकेट टेकिंग एबिलिटी अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी तो आप इस सोडी को ले सकते हो, क्योंकि काफ़ी लोग इस सोडी को नहीं लेंगे क्योंकि इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया हुआ है लास्ट के कुछ मैचेस में। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर अफगानिस्तान के बल्लेबाज इनको स्ट्रेट बाउंड्रीज में हिट नहीं कर पाए और जो स्क्वायर बाउंड्रीज है वो थोड़ी सी लॉन्ग है इंडिया वाले मैचेस की तरह, तो वहाँ पर ये इनको विकेट मिल सकते हैं क्योंकि हिट करने जाएंगे उतनी पेस तो रहती नहीं स्पिनर के पास, अगर थोड़ा सा भी मिस हिट हुआ तो वो कैच कैचेज में तब्दील हो जाएगा। तो ये एक रहेगा, तो सेकंड इनिंग में हम इनको ले सकते हैं, अदरवाइज फर्स्ट इनिंग में फर्गूसन को लेके जाएंगे। और जैसे मैंने आपको बोला फजल हक फारूकी, फरीद मलिक और मुजीब, ये लोग भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, बट अनफॉर्चुनेटली हम अपनी टीम में नहीं ले पाए, खास करके फजल हक फारूकी और फरीद मलिक फर्स्ट बॉलिंग के केस में ज़्यादा अच्छे रहेंगे, जिनको हम नहीं ले पाए। दोनों विकेट टेकिंग बॉलर हैं, नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो। तो देखो दोस्तों, जो अभी के लिए टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से, कप्तानी डेवन कॉनवे, वाइस कप्तानी ट्रेंट बोल्ट, आप टीम सऊदी को भी दे सकते हो या अदर न्यूजीलैंड बॉलर्स को भी कप्तानी सौंप सकते हो, और रशीद खान को अगर आप देना चाहो तो, ठीक है। फर्स्ट गेंदबाजी में आप न्यूजीलैंड बॉलर्स को कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हो, ये आपके ऊपर है। ग्रैंड लीग में इस सोडी को कप्तान, गुरबाज, फिन एलन, नबी और दत्त बॉलर जिसकी टीम पहले बॉलिंग करे, इनको आप ग्रैंड लीग में कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो। और अगर आप थोड़ा रिस्क टेकर हो तो आप थोड़ा रिस्क लेना अच्छा अच्छा लगता है आपको, तो आप देखो Gurbaz, Glenn Phillips, Najibullah Zadran, Mujeeb, Farid Malik, Fazal Haq Farooqi first bowling के केस में।
आप लोग इनको कवर कर सकते हो। अगर आप रिस्क टेकर हो तो स्मॉल लीग में भी ले सकते हो एज अ प्लेयर, अदरवाइज आप ग्रैंड लीग में इनको रोटेट कर सकते हो। ये ट्रंप पिक्स हो सकते हैं आपके लिए। वीडियो में हमने सब प्लेयर के बारे में डिस्कशन किया है, कब, क्यों और कैसे ये लोग बेहतर हो सकते हैं, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको बताया स्मॉल लीग की टीम है, हम यहाँ पर जो है आप उस्मान गनी के जगह पे नजीबुल्लाह जदरान एंड यहाँ पे केन विलियमसन के जगह ग्लेन फिलिप्स को एंड यहाँ पे आप लोग लॉकी फर्गूसन की जगह ईश सोढी को कब कैसे ले सकते हो, सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है। होप करते हैं आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर आपने थोड़ा भी कुछ सीखा होगा तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है। तो जल्दी से जाइए, जुड़ जाइए। थैंक यू सो मच ये वीडियो वॉच करने के लिए दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।